गुड़िया की मम्मा बहुत परेशान अपने घर में बैठी हुई थी जब गुड़िया नदी से पानी पीकर आती है। मम्मा, क्या हुआ? आप इतना दुखी क्यों हैं? सब ठीक तो है? बेटी, मैंने गोरी कव्वी से कुछ पैसे उधार लिए हुए थे। वो आई थी और बुरा भला बोल कर गई है। मम्मा, आप चिंता ना करें, हम किसी ना किसी तरह गोरी आंटी के पैसे वापस कर देंगे। दूसरे दिन अभी सुबह सुबह ही थी कि गोरी कव्वी फिर से आ जाती है। चिड़िया, क्या कुछ किया मेरे पैसों का? गोरी बहन, मैंने कल शाम भी आपकी विनती की थी कि मुझे दो चार दिन का समय दे दें, मैं आपके पैसे लौटा दूंगी। देख लो चिड़िया, ब्याज बढ़ जाएगा। ऐसा न हो कि मुझे तुम्हें तुम्हारे घर से ही बाहर निकालना पड़े। दो दिन में मेरे पैसे वापस कर दो, अगर ना किए तो फिर इस घर से जाने के लिए तैयार हो जाओ। गोरी कव्वी वहाँ से चली जाती है। गुड़िया और उसकी मम्मा चुपचाप एक दूसरे की तरफ देख रही थीं। फिर गुड़िया बोझल दिल के साथ घर से निकल जाती है। वो अपने घर से दूर निकल जाती है। उड़ते उड़ते उसे पता ही नहीं चलता कि वो कब दूसरे जंगल पहुंच जाती है। वो एक पेड़ पर बैठ जाती है। गर्मियों का मौसम था। थोड़ी दूर ऐसे मौसम में एक ठंडे पेड़ के नीचे एक बूढ़ी फाख्ता नींबू पानी बेच रही थी। खट्टे खट्टे नींबू की खुशबू दूर तक जा रही थी। गुड़िया का भी नींबू पानी पीने को बहुत मन करता है, मगर उसके पास पैसे नहीं थे। वो उस बूढ़ी फाख्ता के पास जाकर बैठ जाती है। तोता बड़े बड़े घूंट लेकर नींबू पानी पी रहा था, जिसे देखकर गुड़िया के मुंह में पानी आ रहा था। बेटी, क्या प्यासी हो? नींबू पानी पियोगी क्या? मगर माँ जी, मेरे पास पैसे नहीं हैं। अगर पैसे नहीं हैं तो फिर क्या हुआ? लो, आप ये नींबू पानी पिए। ऐसा कहते हुए बूढ़ी माँ जी गुड़िया को एक गिलास नींबू पानी दे देती है, जिसे पीकर गुड़िया की जान में जान आती है। लाइए आंटी, मैं आपके गला साफ कर देती हूँ। नहीं बेटी, मैं कर लूँगी। मगर गुड़िया बूढ़ी माँ जी के सारे गिलास साफ कर देती है। आप बहुत अच्छी हो छोटी चिड़िया। बेटी, आपका घर कहाँ है? माँ जी, मैं अपनी मम्मा के साथ पहाड़ों वाले जंगल में रहती हूँ। हम बहुत गरीब हैं। मेरा पापा कुछ दिन पहले मर गया था और कवि आंटी के कर्ज का बोझ है हम पर। बाप के बिना बच्चों का पालन पोषण बहुत मुश्किल हो जाता है, मगर मेरे पास एक उपाय है जिससे आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजर सकती है। वो क्या माँ जी, जल्दी बताइए, मेरी मम्मा बहुत परेशान है। वो सामने वाला नींबू का पेड़ मेरा है। आप उस पेड़ से नींबू तोड़कर ले जाएं और अपने जंगल में नींबू पानी बेचना शुरू करें। फिर देखना बेटी, कैसे आपके हालात जल्द ही बदल जाएंगे। ये सुनकर गुड़िया बहुत खुश होती है और फिर बूढ़ी माँ जी गुड़िया को अपने पेड़ से कुछ नींबू तोड़कर दे देती है। अगर आपका काम चल गया तो फिर आप हर रोज शाम को मुझसे नींबू ले जाया करना। माँ जी, सच में आप बहुत अच्छी हैं। आपने बिना किसी लालच के मेरे लिए ये सब किया। जाओ बेटी, ऊपर वाला सब बेहतर करेगा। फिर गुड़िया नींबू लेकर अपने घर वापस चली जाती है। रात को गुड़िया अपनी मम्मा को सारी बात बताती है। गुड़िया बेटी, क्या हमारे जंगल के पक्षी नींबू पानी पसंद करेंगे? मम्मा, मैंने कल माँ जी से नींबू पानी पिया था, वो इतना स्वादिष्ट था, जो भी एक बार पिएगा बार बार पिएगा। हाँ बेटी, हम कल से ही जंगल के रास्ते में नींबू पानी लगा लेते हैं। हो सकता है ऐसे हमारे दिन बदल जाएं। फिर वो दोनों माँ बेटी ऐसा ही करती हैं और दूसरे दिन जंगल के रास्ते में नींबू पानी की रेहड़ी लगा लेती हैं। सबसे पहले कबूतर चिड़िया से नींबू पानी लेकर पीता है।
जिसे गरम-गरम मौसम में ठंडा ठंडा नींबू पानी बहुत पसंद आता है।
चिड़िया बहन, मुझे आपका नींबू पानी बहुत अच्छा लगा है। अब मैं अपने सारे दोस्तों को भी नींबू पानी का बताऊंगा।
देखते ही देखते चिड़िया का सारा नींबू पानी ख़त्म हो जाता है और उसे पहले ही दिन अच्छा मुनाफा होता है। ऐसे ही दिन और रात गुजरते गए और चिड़िया अपनी बेटी से मिलकर अपना काम ईमानदारी से करती रही। ऐसे वो दोनों माँ बेटी गोरी कौवी का उधार भी चुका देती हैं और अच्छी ज़िंदगी गुजारती हैं। गुड़िया अभी बहुत छोटी थी, इसलिए अभी उसकी मम्मा उसे उड़ने नहीं देती थी। मम्मा चिड़िया डरती थी कि अगर गुड़िया उड़ेगी तो उसके चोट लग जाएगी। मम्मा चिड़िया को गुड़िया से बहुत प्यार था। मम्मा, मेरी उम्र के सभी छोटे पक्षी उड़ते हैं, फिर आप मुझे क्यों नहीं उड़ने देती? गुड़िया मेरी जान, मैं डरती हूँ। अभी आप आराम से घर में ही रहा करें। अभी मैं हूँ ना आपके सारे काम करने के लिए। आपको क्या ज़रूरत है उड़ने की? मैं नदी पर जा रही हूँ और आप घर में ही रहना। ऐसा कहते हुए मम्मा चिड़िया नदी पर चली जाती है। मम्मा चिड़िया के जाते ही गुड़िया रोज की तरह उड़ने की कोशिश करती है। पहली बार तो गुड़िया थोड़ा सा ऊपर जाती है और वो गिर जाती है। जब तक मम्मा नहीं आती, मैं घर से बाहर जाकर उड़ने की प्रैक्टिस करती हूँ। गुड़िया फिर से उड़ने की कोशिश करती है और वो घर से बाहर निकल जाती है। थोड़ा ऊपर जाकर वो फिर से पेड़ के ऊपर गिर जाती है, मगर उसे उड़ने में बहुत मज़ा आ रहा था। वो ऐसा बार बार करती है और आखिरकार वो उड़ने लगती है। वो उड़ना सीख जाती है। वो हवा में ऊपर चली जाती है। वो पेड़ों से भी ऊपर चली जाती है और फिर अपनी मम्मा के आने से पहले पहले गुड़िया जल्दी से घर के अंदर आकर आराम से बैठ जाती है। शाम को मम्मा चिड़िया भी घर आ जाती है। वो अपनी बेटी के लिए भोजन लेकर आई थी। लो बेटी, भोजन खाओ।
मम्मा, कल मैं भी आपके साथ भोजन लेने जाऊंगी। मगर मम्मा चिड़िया का फिर से वही जवाब था, नहीं गुड़िया बेटी, आप गिर जाओगी, अभी आप छोटी हो। मम्मा, अगर मैं बाहर नहीं जाऊंगी तो मैं कैसे सीखूंगी? अभी मम्मा है ना आपके काम करने के लिए। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर एक दिन मम्मा चिड़िया जब सुबह सोकर उठती है तो उसे तेज बुखार था। मम्मा चिड़िया बहुत मुश्किल से अपनी बेटी को आवाज़ देती है, गुड़िया, गुड़िया, मेरी बेटी, मेरे पास आओ। गुड़िया अपनी मम्मा के पास आ जाती है। मम्मा, आपको क्या हुआ है? आप ऐसे क्यों बोल रही हैं? बेटी, मुझे तेज बुखार है और मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है। आप खिड़की में बैठ जाओ और जैसे ही कोई पक्षी गुजरे तो उसे आवाज़ देकर बुलाओ। फिर गुड़िया खिड़की में बैठ जाती है। वो काफ़ी देर तक बैठी रहती है। गुड़िया बेटी, अभी तक आया नहीं कोई भी पक्षी? नहीं मम्मा, अभी तक तो कोई भी नहीं आया। अगर कोई पक्षी आए तो मुझे दवा ला दे, मैं खुद से तो उड़कर अपनी दवा लेने भी नहीं जा सकती। मम्मा, मम्मा, Kauwa अंकल जा रहा है, मैं उसे आवाज देती हूँ। अंकल, अंकल कौवे, मेरी मम्मा बुला रही है, बात सुने। Kauwa वहाँ आ जाता है और खिड़की के बाहर बैठकर कहता है,
जल्दी बताओ, मैं जरूरी काम से जा रहा हूँ।
अंकल, अंकल, मेरी मम्मा को तेज बुखार है, आप मेरी मम्मा को बुलबुल आंटी से दवा ला दें।
मेरे पास समय नहीं है, फजूल में मेरा टाइम जाया कर दिया।
ऐसा कहते हुए कालू Kauwa वहाँ से चला जाता है। गुड़िया बेटी, क्या कहता है Kauwa? मम्मा, कालू अंकल तो चले गए, वो कहते हैं कि उनके पास टाइम नहीं है। मम्मा, मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। बताओ, बताओ बेटी, क्या बात है? मम्मा, मैं उड़ सकती हूँ। जब आप नदी पर जाती थी तो मैं घर के बाहर जाकर उड़ने की प्रैक्टिस किया करती थी। बेटी, मैंने तो कभी आपको उड़ते हुए नहीं देखा। मम्मा, मैं आपको उड़कर दिखाती हूँ। ऐसा कहते हुए गुड़िया अपनी मम्मा के सामने उड़ती है। देखा, देखा मम्मा, मम्मा मैं आपकी दवा ले आऊं? अब तो मैंने आपको उड़कर दिखा दिया है। बहुत तेज हो आप बेटी, मैं डरती रही और आपने उड़ना भी सीख लिया। जाओ बेटी जाओ, बुलबुल आंटी से मेरे लिए दवा लेकर आए। फिर गुड़िया अपने घर से बाहर निकलती है। वो तो ऐसे उड़ रही थी जैसे वो कई सालों से उड़ रही हो। वो सीधी बुलबुल आंटी के पास जाती है। आंटी, आंटी बुलबुल, मेरी मम्मा को बुखार है, आप मेरे साथ चलें और मेरी मम्मा को दवा दे दें। रुको बेटी, मैं बुखार की दवा ले लूं। फिर बुलबुल बुखार की दवा लेकर गुड़िया के साथ जाती है। आज गुड़िया बहुत खुश थी क्योंकि आज पहली बार वो अपनी मम्मा के सामने उड़ी थी। बुलबुल मम्मा चिड़िया को दवा देकर चली जाती है। देखा मम्मा, अच्छा हुआ ना जो मैंने उड़ना सीख लिया था। हाँ मेरी बेटी, आपने बहुत अच्छा किया जो उड़ना सीख लिया, अब मुझे कोई चिंता नहीं है। फिर मम्मा चिड़िया भी ठीक हो जाती है और वो माँ बेटी भोजन लेने एक साथ जाती हैं। गुड़िया तो अपनी मम्मा से भी तेज उड़ रही थी, जिसे देखकर मम्मा चिड़िया बहुत खुश थी।